हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त अजय। दोस्तों, आज के इस वीडियो का थंबनेल और टाइटल देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि आज इस वीडियो में मैं आपसे किस गेम के बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों, जिनको अभी तक पता नहीं चला तो मैं उनको बता दूं कि आज इस वीडियो में मैं आज आपसे जिस गेम के बारे में बात करने वाला हूं तो ये गेम जो है वो SmackDown here comes the pain game का मॉडिफाई वर्जन है और SmackDown here comes the pain game को मॉडिफाई करके इस 2k22 वर्जन को बनाया गया है। तो दोस्तों, इस गेम के अंदर आपको सारे के सारे जो रेसलर्स मिलेंगे वो एकदम न्यू होंगे, मतलब कि जो आजकल में आपको ऑफिशियल WWE की रेसलिंग में रेसलर्स देखने को मिलते हैं तो वही सेम लुक वाले रेसलर्स आपको इस गेम के अंदर मिलेंगे। मतलब कि वही सेम टेक्सचर्स, वही सेम कॉस्ट्यूम्स और वही सेम अटायर, मतलब कि उनकी लुक्स वगैरह, हेयर स्टाइल वगैरह सब कुछ आपको सेम टू सेम वैसा ही मिलेगा जैसा कि आजकल में wwe की ऑफिशियल रेसलिंग में सुपरस्टार्स का होता है। तो एक तो आपको रेसलर सारे के सारे न्यू इसमें मिलेंगे और साथ में रेसलिंग अरेना जो होंगे वो सारे रेसलिंग अरेनास भी आपको इसमें न्यू ही मिलेंगे। और साथ में चैंपियनशिप टाइटल्स वगैरह जो होते हैं, चैंपियनशिप बेल्ट्स वगैरह, तो वो भी आपको इसमें न्यू ही मिलेंगी, मतलब कि उनको भी नई तरह से डिज़ाइन करा गया है। तो सब कुछ आपको आज इस गेम के अंदर नया देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर आप इस गेम को अपने फ़ोन में खेलना चाहते हैं तो कैसे इसको खेल सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आ, सबसे पहले तो आपको इसके लिए, मतलब कि इस गेम को खेलने के लिए तीन फाइल्स अपने फ़ोन में चाहिए होंगी। तो एक तो पहली होगी इस गेम की मेन गेम फाइल, और दूसरी होगी चीट कोड वाली फाइल, और तीसरी होगी एवरीथिंग अनलॉक वाली फाइल। तो दोस्तों, गेम फाइल को आपने किस तरह से यूज़ करना है और कैसे उसको एक्सट्रैक्ट करना है, तो वो अगर आप समझना चाहते हैं तो इसके बारे में मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना रखी है, तो वो वीडियो आपको मेरे YouTube चैनल पर देखने को मिल जाएगी, जिसमें मैंने कंप्लीट डिटेल में समझाया हुआ है कि किस तरह से आप किसी भी प्ले स्टेशन 2 की गेम को aethersx2 emulator के साथ अपने android फ़ोन में खेल सकते हैं। तो अगर आप ये समझना चाहते हैं तो आप मेरी वो वाली वीडियो देख लीजिएगा। तो अभी बात करते हैं कि चीट कोड्स वाली फाइल और एवरीथिंग अनलॉक वाली फाइल को आपने किस तरह से एक्सट्रैक्ट वगैरह करना है और कैसे उनको यूज करना है। तो दोस्तों, इसके बारे में भी मैंने अलग अलग तरह की PS2 games की वीडियोस वैसे बनाई हुई हैं, जैसे कि गॉड हैंड PS2 game की चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली वीडियो, और गॉड ऑफ वार गेम की चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली video, God of War 2 game की चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली वीडियो, और SmackDown here comes the pain game की चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली वीडियो, और same to same Resident Evil 4 game की भी चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली वीडियो। तो इन सारी वीडियोस में से अगर आप कोई भी एक वीडियो देख लेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपने इस वाली गेम की चीट कोड वाली फ़ाइल और एवरीथिंग अनलॉक वाली फ़ाइल को किस तरह से एक्सट्रैक्ट करना है और कहाँ पर उसको मूव करके मतलब कि पेस्ट करना है। तो अब अब आप एक वीडियो भी अगर उनमें से आप मेरे देख लेंगे, चाहे वो गॉड हैंड वाली हो, चाहे गॉड ऑफ़ वार वाली हो, चाहे SmackDown here comes the pain game वाली हो, चाहे रेजिडेंट इविल फोर वाली हो तो उन सारी चार पाँच वीडियोस में से अगर आप कोई भी एक चीट कोड और एवरीथिंग अनलॉक वाली वीडियो मेरी देख लेंगे तो आपको इस गेम का भी समझ में आ जाएगा कि आपने इस गेम की जो चीट कोड वाली फ़ाइल है और एवरीथिंग अनलॉक वाली फ़ाइल है तो उसको कैसे आपने यूज़ करना है। हाँ लेकिन दोस्तों एवरीथिंग अनलॉक और चीट कोड वाली फ़ाइल को आप ज़रूर अपने फ़ोन में पहले साथ में कर लीजिएगा। जैसे कि आप गेम फ़ाइल तो करेंगे ही तो ये चीट कोड वाली फ़ाइल भी और एवरीथिंग अनलॉक वाली फ़ाइल भी आपको ज़रूरी चाहिए होगी, क्योंकि इन दोनों के बिना आपको इस गेम को खेलने में मज़ा नहीं आएगा। क्योंकि एवरीथिंग अनलॉक वाली फ़ाइल के साथ आप इस गेम के अंदर सारे रेसलर्स को और सारे रेसलिंग अरीनास को अनलॉक कर पाएँगे और चीट कोड वाली फ़ाइल के साथ आप इस गेम को सही ढंग से खेल भी पाएँगे। क्योंकि चीट कोड वाली फ़ाइल के बिना आपके लिए इस गेम को खेलना आ, कह सकते हो कि आप आपको बाद में फिर कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर आएगी। तो इससे अच्छा यही होगा कि आप चीट कोड वाली फ़ाइल और एवरीथिंग अनलॉक वाली फ़ाइल दोनों को यूज़ कर लीजिएगा। तो दोस्तों अभी बात करते हैं कि आपको तीनों की तीनों फाइल्स मिलेंगी कहाँ से। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मेरे टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लेना। तो टेलीग्राम ग्रुप को जब आप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आकर आप मुझे मैसेज करना। तो चाहे इस वीडियो के बारे में, चाहे मेरी किसी और वीडियो के बारे में, जो कुछ भी आप, आपने मुझसे पूछना होगा तो आप वहाँ पर आकर मुझसे पूछ लेना। तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप को आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना। तो वहाँ पर आकर आप मुझे मैसेज करना, मैं आपको रिप्लाई कर दूँगा। तो इससे आगे मैं कुछ नहीं बोलूँगा। और YouTube पर बार बार मुझसे आप मत पूछना कुछ भी, और ना ही मुझसे कोई लिंक वगैरह YouTube पर मांगना, क्योंकि मैं YouTube पर आपको कुछ नहीं बताऊँगा। तो दोस्तों, आखिर में एक और बात मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने इस गेम को अपने फ़ोन में फुल स्पीड में खेलना है तो वो कैसे खेलना है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि इसके बारे में मैंने एक SmackDown here comes the pain game की बेस्ट सेटिंग्स वाली वीडियो बना रखी है। तो वो वीडियो आप मेरे यूट्यूब चैनल के वीडियोस वाले सेक्शन में जाकर देख लीजिएगा। तो वही same to same SmackDown here comes the pain game की सेटिंग्स मतलब जो मैंने उस वीडियो में बताई थी तो वो सारी सेटिंग्स आप इस गेम के अंदर अप्लाई कर लीजिएगा। मतलब कि aethersx2 emulator के अंदर आप सेम टू सेम सारी सेटिंग्स सेट कर लीजिएगा। तो ये गेम भी आपकी आराम से फुल स्पीड में चलने लग जाएगी।
तो दोस्तों, अभी तक जो मैंने आपको बताया तो उम्मीद करता हूं कि आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। तो अभी इसके बाद मुझे आपको कुछ और बताने की ज़रूरत हो है नहीं, लेकिन अगर फिर भी आपको कुछ समझ में ना आया हो तो आप बेझिझक मुझे टेलीग्राम ग्रुप में आकर कोई भी सवाल अपना पूछ सकते हो। जाने से पहले वो रिक्वेस्ट तो कर ही जाता हूँ, मतलब कर देता हूँ आपसे, जो हर बार हर वीडियो में करता ही हूँ कि अगर आपने अपने अपने इस भाई के अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर देना। और साथ में वीडियो अगर आपको पसंद आए और गेम अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबाकर इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि वो लोग भी इस गेम का मज़ा ले पाएँ। तो अलविदा दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।